अध्याए दो हे भायों, तुम्हाप ही जानते हो कि हमारा तुम्हारे पास आना, वेर्थ ना हुआ. वरन, तुम्हाप ही जानते हो कि पहले पहल, फिलिपपी में दो खुठाने और उपद्रव सहने पर भी, हमारे परमेश्वर ने हमें ऐसा हियाप दिया, कि हम परमेश्वर का सू समाचार भारी विरोधों के होते हुए भी तुम्हे सुनाएं, क्योंकि हमारा उप्तेश ना भ्रम से है और ना अशुद्धता से और ना छल के साथ है, पर जैसा परमेश्वर ने हमें योग्य ठहरा कर सू समाचार सौपा, हम वैसा ही वरणन करते हैं और इसमें मनुष्यों को नहीं परंटू परमेश्वर को जो हमारे मनों को चाचता है प्रसन करते हैं क्योंकि तुम यानते हो कि हम न तो कभी लल्लोपत्तो की बातें किया करते थे, और न लोब के लिए बहाना करते थे, पर मेश्वर गवा है, और यद्य पिर हम मसीह के प्रेरित होने के कारण तुम पर बोज डाल सकते थे, तो भी हम मनुश्यों से आदर नहीं चाहते थे, और न तुम से न और किसी से, परंतु जिस तरह माता अपने बालकों का पालन पोशन करती है, वैसे ही हमने भी तुम्हारे बीच में रहकर कोमलता दिखाई है। और वैसे ही हम तुम्हारी लालसा करते हुए न केवल परमेश्वर का सुसमाचार, पर अपना अपना प्राण भी तुम्हें देने को तैयार थी, इसलिए कि तुम हमारे प्यारे हो गए थे। क्योंकि हे भाईयों, तुम हमारे परिश्रम और कष्ट को स्मरन रखते हुए, कि हमने इसलिए रात दिन कान धंदा करते हुए, तुम में परमेश्वर का सुसमाचार प्रचार किया, कि तुम में से किसी पर भार ना हो, तुम आप ही गवाह हो, और परमेश्वर भी कि तुम्हारे बीच में जो विश्वास रखते हो, हम कैसी पवित्रता और धार्मिक्ता और निर्दोशता से रहें, जैसे तुम जानते हो, कि जैसा पिता अपने वालकों के साथ परताओ करता है, वैसे ही हम तुम में से हर एक को भी उप्तेश करते और शांती देते और समझाते थे, कि तुम्हारा चालचलन परमेश्वर के योग्य हो, जो तुम्हें अपने राज्य और महिमा में बुलाता है इसलिए हम भी परमेश्वर का धन्यवाद निरंतर करते हैं, कि जब हमारे द्वारा परमेश्वर के सुसमाचार का वचन तुम्हारे पास पहुचा, तो तुमने उसे मनुष्यों का नहीं, परन्तु परमेश्वर का वचन समझ कर और सचमुच ये ऐसा ही है, ग्रहन किया, और वो तुम में जो विश्वास रखते हो प्रभावशाली है। और वे सब मनुष्यों का विरोध करते हैं, वे अन जातियों से उनके उध्धार के लिए बातें करने से हमें रोकते हैं, कि सदा अपने पापों का नपूआ भरते रहें, पर उनका भयानक प्रकूप आ पहुचा है। हे भाईयों, जब हम थोड़ी देर के लिए मन में नहीं, वरन प्रकट में तुम से अलग हो गए थे। तो हमने बड़ी लालसा के साथ तुम्हारा मुझ देखने के लिए और भी अधिगिया तुम किया। इसलिए हमने अर्थात मुझ पॉलुस ने एक बार नहीं, वरन दो बार तुम्हारे पास आना चाहा। परन तु शैतान हमें रोके रहा। भला हमारी आशा या आनंद या बढ़ाई का मुकुट क्या है। क्या हमारे प्रभु इशु के सम्मुक उसके आने के समय तुम ही न होगे। हमारी बढ़ाई और आनंद तुम ही हूँ।